नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो Uttarakhand लोक सेवा आयोग द्वारा नया भर्ती विज्ञापन जारी किया है, जो कि मार्च महीने का ये पहला भर्ती विज्ञापन आपके लिए रहेगा, जिसमें कि आपका जो विज्ञापन आज ही जारी हुआ है 5 मार्च 2024 को। ऑनलाइन आवेदन जो है भरने की अंतिम तिथि जो है 26 मार्च 2024 रहेगी। तो इस वीडियो में डिटेल पर बात करेंगे, कौन सी वैकेंसी है, क्या सिलेबस है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। तो ये जो वैकेंसी रहेगी ज्येष्ठ वैज्ञानिक सहायक की है, विधि विज्ञान प्रयोगशाला समूह ख की वैकेंसी, मतलब ग्रुप बी की ये वैकेंसी रहेगी। ठीक है, तो ग्रुप बी की वैकेंसी में सिलेक्शन प्रोसेस जो रहता है इसमें इंटरव्यू भी रहता है, क्योंकि ग्रुप बी की ये पोस्ट है। तो इसमें हम पूरा देखेंगे क्या कितनी पोस्टें हैं, किस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना है, कौन-कौन योग्य कैंडिडेट्स इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्टें जो इसमें रहेंगी वो 14 पोस्टें जो है इसमें निकाली गई हैं। सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट की ये पोस्ट रहेगी। लेवल जो रहेगा लेवल 7 की पोस्ट है, चौवालीस हज़ार से लेके एक लाख बयालीस हज़ार तक इसमें आपको सैलरी देखने को मिलेगी। ये जो पोस्ट है समूह ख की है, मतलब ग्रुप बी की ये पोस्ट आपकी रहेगी। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो एक बार देख लें। तो इसमें जो आपका सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट की है, साइंटिफिक असिस्टेंट की, जो कि आपका एमएससी इन फिजिक्स होना चाहिए या फिर MSc in forensic science with physics और केमिस्ट्री जो है आपका एक सब्जेक्ट होना चाहिए ग्रेजुएशन लेवल पर भी, मतलब एमएससी के कैंडिडेट्स इस पोस्ट को फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो कंडीशन रहेगी सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट फिजिक्स के लिए, वॉइस आइडेंटिफिकेशन के लिए, तो इसमें आपका एमएससी होना चाहिए फिजिक्स से या फिर फॉरेंसिक साइंस से। तो नेक्स्ट पोस्ट जो आपकी रहेगी साइंटिफिक असिस्टेंट की, तो इसमें जो आपका रहना चाहिए एमएससी इन केमिस्ट्री या फिर एनालिटिकल केमिस्ट्री, तो ये जो है आपके सब्जेक्ट रहेंगे, या फिर फॉरेंसिक साइंस से अगर आपने करा है तो आप इसके फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। नेक्स्ट पोस्ट में आपका जो है नारकोटिक डिपार्टमेंट रहेगा, तो इसमें आपका एमएससी इन केमिस्ट्री जो है मांगा गया है और ग्रेजुएशन लेवल में भी आपका ये सब्जेक्ट होनी चाहिए। इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट रहेगी सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट की, जिसमें कि बायोलॉजी एंड डीएनए सेक्शन रहेगा, तो इसमें जो आपके सब्जेक्ट होनी चाहिए एमएससी इन जूलॉजी बॉटनी, इनमें से एक आपका होना चाहिए, या फिर ह्यूमन बायोटेक जो है आपका होना चाहिए, या फिर फिजिकल होना चाहिए, तो इनमें से आपका एक सब्जेक्ट रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एमएससी इन फॉरेंसिक साइंस भी अगर आपने करा है तो आप इनके फॉर्म को जो है फिलअप कर पाएंगे। तो इसके साथ ही जो नेक्स्ट पोस्ट है सीरोलॉजी की, तो इसमें आपका एमएससी से जूलॉजी बॉटनी ह्यूमन बॉटनी जो है आपका रहेगा, बायोलॉजी और फिजिकल रहना चाहिए, या फिर ह्यूमन जेनेटिक्स से, बायोकेमिस्ट्री से, माइक्रोबायोलॉजी से, इनमें से आपका एक सब्जेक्ट जो है पोस्ट ग्रेजुएशन जो है इनमें होना चाहिए। इसके बाद जो है नेक्स्ट पोस्ट है डॉक्यूमेंट सेक्शन की, तो इसमें आपका फिजिक्स केमिस्ट्री से होना चाहिए आपकी एमएससी या फिर फॉरेंसिक साइंस से। इसके साथ है सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट, तो ये कंप्यूटर की पोस्ट रहेगी, कंप्यूटर फॉरेंसिक सेक्शन की, तो इसमें आपका कंप्यूटर साइंस एमसीए जो है आपका होना चाहिए। तो ये जो है आपने सारी कंप्लीट देख ली, आठ के आठ डिवीज़न, इनमें से आपका एक सब्जेक्ट में अगर आपका है तो आप इनके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो एज जो इसमें रहेगी वो 21 से 42 वर्ष तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन-कौन सी पोस्ट हैं, किस किस में रहेंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले दो पोस्टें रहेंगी, जिसमें कि सामान्य की एक है, अनुसूचित जाति की जो है एक पोस्ट रहेगी। इसके साथ ही फिजिक्स में जो आपका फिजिक्स डिपार्टमेंट वॉइस में रहेगी दो पोस्टें, तो इसमें तो दोनों पोस्टें जनरल की हैं और इसके साथ ही केमिस्ट्री में जो है एक जनरल की है और एक अनुसूचित जाति की रहेगी। इसके साथ ही नारकोटिक में जो है आपकी एक जनरल की है और एक पोस्ट आपकी जो रहने वाली है वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में रहेगी। इसी तरीके से एक एक पोस्ट आपकी यहाँ पे जो रहेंगी, दो पोस्ट आपकी बायोलॉजी में है, सेरोलॉजी में जो है एक पोस्ट रहेगी, इसके साथ ही डॉक्यूमेंट सेक्शन में एक पोस्ट रहेगी, कंप्यूटर फॉरेंसिक सेक्शन में एक पोस्ट रहेगी और जो एक पोस्ट आपकी बची है ये जो आपकी रहेगी ये अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी कैटेगरी में रहेगी। तो कुल मिला के जो है आपकी चौदह पोस्टें जो है इसमें आपको देखने को मिलेंगी। तो इसमें जो है आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहेगा, जो एग्जाम पैटर्न है इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे टू टू हंड्रेड मार्क्स के। तो इसमें आपको जो पैटर्न देखने को मिलेगा वो हम आगे देखेंगे। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको जो है इसमें प्रेफरेंस जो है मिलेगी, मतलब आप कौन से डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं। आगे अगर हम देखें तो किस तरीके से इसमें रहेगा, तो इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग भी जो है देखने को मिलेंगी, वो तो हर ही एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। अब जो है इसमें जो प्रोसेस रहेगी, मतलब जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो किस तरीके से रहेगा, तो पूरा जो क्वेश्चन पेपर है वो आपका सब्जेक्टिव रहेगा, मतलब इसमें किसी भी प्रकार का Uttarakhand नहीं आएगा, जीके नहीं आएगा, जनरल जो है आपको जो सब्जेक्टिव है वो पूछा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्येष्ठ वैज्ञानिक सहायक विधि विज्ञान प्रयोगशाला समूह ख की वैकेंसी रहेगी। तो इसमें जो है आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग डिवीजन में जो है अलग-अलग प्रश्न रहेंगे। तो इसमें जो है 200 मार्क्स का जो है पेपर रहेगा। तो किसी भी एक सब्जेक्ट में आप जो है चूज़ कर सकते हैं अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके साथ ही जो है आपको इंटरव्यू भी देखने को मिलेगा जो कि 25 नंबर का रहेगा, जिसमें कि टोटल जो रहेगा मतलब इंटरव्यू मिला के और जो आपके 200 नंबर का पेपर होगा उन सबको मिला के जो है आपका ग्रैंड टोटल जो मिलेगा 125 नंबर का। ठीक है, तो आठ जो अलग-अलग डिवीजन है जो अभी हमने डिस्कस करे, आठ अलग-अलग जो पोस्टें रहेंगी तो उनमें ये आपका रहने वाला है। तो आप जो है इनके फॉर्म को भर सकते हैं। इसके साथ ही जो है इसमें नोट भी लिखा गया है कि इसमें आप लोग जो हैं एक या एक से अधिक अनुभागों के पदों हेतु आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र में चयनित अनुभागों के अपेक्ष लिखित परीक्षा जो है ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगी। ठीक है, तो इसके साथ ही इसमें नेगेटिव मार्किंग भी जो है आपको देखने को मिलेगी, वो जो कि वन बाई फोर्थ की रहेगी। ठीक है, तो इसमें से आपको एक जो है डिपार्टमेंट आप चूज़ कर सकते हैं और एक से ज़्यादा अनुभाग भी जो है चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो आपने आठ अनुभाग देख लिए होंगे। तो ये पूरा डिटेल में सिलेबस रहेगा, किस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ये पोस्ट आपकी सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट की है जो कि होम डिपार्टमेंट में रहेगी। ठीक है, तो ये आपने देख लिया डिवीज़न। इसके बाद जो नेक्स्ट डिवीज़न है ये फिजिक्स डिवीज़न रहेगा, इसके साथ ही केमिस्ट्री। तो इसका सिलेबस मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से जाके आप लोग ये सारी चीज़ें एक्सेस कर पाएंगे। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर आप एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए तो आप ये फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे किस तरीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पूछे गए हैं, किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये जो पोस्टें हैं ये काफ़ी कम आती हैं, तो इनके प्रीवियस क्वेश्चंस काफ़ी कम जो है लिमिटेड मिलते हैं। वो अगर होंगे तो हम आपके सामने साझा करेंगे। तो आप लोग जो हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट कोई भी रहता है वो आपको सबसे पहले मिल जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।